इंदरी हलके के जन्नायक जन्ता पार्टी के अध्यक सुमेर्चंथ कामबोज द्वारा पार्टी के इप दिकारियों के साथ पद्व पार्टी सित्याग पतर दे कर पार्टी को बड़ा जटकनगा है। पत्र का हवाला देते हुए सुमेर चंद काम बोज ने कहा कि पिछले 30 सालों से जुड़े रहे हैं इस दोरान जिला परिसद सदस्या वे चेर्मैन के पद पर रहते हुए छेतर के सभी वर्ग के लोगों को साथ लेकर काम किया है उन्होंने कहा कि जन्नायक जनता पार्टी के नेतरितव की कार गुजारी और नितियों से दुखी होकर पार्टी के कारेकरता हुए पदादिकारी हताश्व निराश है इसी हताशा और निराशा से बाहर निकलने के लिए पार्टी के पदादिकारियों ने पार्टी को छोड़ने का निर्ने लेने पर विवश होना उन्होंने बड़े दुखी मन से कहा कि जिस पार्टी में अपने परिवार वे बच्चे का पेट काट कर पार्टी की 30 साल से निष्टा से सेवा की है उसे छोड़ते हुए मन में पीड़ा हो रही है क्योंकि पार्टी नेतरितव से एक कुर्सी के लिए पार्टी को दो राहे पर खड़ा कर दिया गया है ऐसे में पार्टी कार्यकरताओं में पददिकारियों का क्या कसूर है उन्होंने कहा कि पार्टी नेत्रितव में अपने स्वार्थ के लिए कार्यकरताओं की मेहनत वे निस्ठा पर अपना स्वार्थ का पानी फिर दिया उन्होंने कहा कि हर्याना में पार्टी नेतरितव की कार गुजारी के कारण पार्टी के अनेक पदधिकारियों वे कारेकरताओं में हताशा वे निराशा का माहूल बना हुआ है तथवय पार्टी छोड़ने का निर्ने लेने पर विवश हो रहे हैं उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि राजनीतिक अगला कदम क्या होगा यह कारेकरताओं की बैठक में सर्व सम्मती से लिए गए निर्ने पर निर्भर करेगा उन्होंने इस कदम के लिए अपने समर्थकों की मैतपूर बैठक बुलाई उधर यह भी पता चला कि सुमेर्चंद कामबोज वे उनके साथियों को अपने पक्ष में लाने के लिए कई दलों के नेता उनसे संपर्क साथ रहे हैं दूसरी तरफ जन्नाएक जन्ता पार्टी के बड़े नेता भी सुमेर्चंद कामबोज को पार्टी में बने रहने के लिए मनाने में लगे हुए हैं जन्ना एक जन्ता पार्टी में दोबारा से जाने के सवाल पर सुमेर चंद कामबोज ने कहा कि जेजेपी में जाना होता तो उसे छोड़ते ही क्यों मैं सुमेर चंद कमबोज अलका देख्स जन्ना एक जन्ता पार्टी हलका इंदरी मैं लगबग 37 सालों से चोधरी देविलाल जी के प्रिवार के साथ जुड़ा रहा और चोधरी देविलाल जी ने और चोधरी उम्परिकास चोटाला जी ने आज तक जितने भी पार्टीयां बनाई पूरी निष्ठा से और लगण से हर पार्टी के लिए हमने समर्पित होकर के कारिया किया लेकिन अब कुछ पिछले समय से चोटाला प्रिवार में अपने स्वार्थ सिद्धी के लिए जो घमा सान मिचा था उसके कारण आज पार्टी के हर कार्यकरता हतास वे निरास है और पार्टी के कार्यकरताओं के दवाव के कारण ही मुझे आज अपनी पार्टी के अध्यक्स पद से और पार्टी की सदस्ता से स्तीफा देना पता अगले कदम के बारे में हमने कल ब्याना अनाजमंडी में अपने सभी कार्यकरताओं की मीटिंग रखी है जो भी मेरे कारेकरता मेरे भाई मुझे आदेश देंगे मैं उनके आदेश की पालना करूँगा जहां वो कहेंगे वहां जाओगा देखिए मैंने कभी भी पद की लालसा नहीं की आज तक मैंने कभी ना किसी टिकट की मांग की ना किसी पद की मांग की ये जो अध्यकस का पद्ध है मुझे तो जिस दिन मुझे अध्यकस डिकलेयर किया गया टैलि विजन के मादन से मुझे पता चला कि मुझे अध्यकस बनाया गया है मैंने एक बार भी पार्टी को जाकर कि किसी पद्ध की माँग नहीं की और इसके लिए मैं उनका सुकरगजार भी हूँ कि उन्होंने मुझे इस लाइक समझा लेकिन उन्हों ने जो अपनी स्वार सिद्धी के लिए अपनी मुख्या मंत्री के पद की लालसा में जो कारिया करताओं के अंदेखी की है जो इतने सालों की मेहनत कार्यकरताओं की बेकार की है, मिट्टी में मिलाई है, मुझे उस बात का बड़ा दुख है, मुझे पद की कोई लालसा नहीं, आज जिसके पास अधैक्स पद हो, वो सभी कितनी भी उसके सामने कोई दिक्कत आए, उस सभी दिक्तों को वो सेहन करता रहता है, अपने पद को नहीं छोटेगा, लेकिन मुझे अधैक्स पद की कोई लालसा ना थी, ना है, मुझे तो सिरफ मान समान चाहिए था, अपने वरकरों का, जो मेरे कार्यकरता साथी हैं, लेकिन आब सिरफ उन में आपसी घहासान के कारण कार्यकरताओं का मान समान न रहा था, तो इसलिए हमने सभी बाईों ने कठे करके निरना लिया, कि हम अपने पद से स्थीवा देंगे, और आगामी कार्यकरताओं के कठे करके, जो भी निरना सभी बाई लेंगे, वहां जाएंगे, इस साथ यो यहां बैठे हैं, इन सभी ने, पिछडावर के हलका पर दहान हैं, हलका इंदरी के, ये भी पदा दिकारी हैं, ये भी पदा दिकारी हैं, ये भी पदा दिकारी हैं, और अन्यक्त, कई सो लोग कल मीटिंग में इकठा होंगे, और जो लिरना सभी कार्यकरता लेंगे, वह मुझे मंदूर हो, मैंने कार्यकरताओं के कैने से ही पार् आपकी जयान की तो अबने मर्जिस जोड़ रहे हैं